Good morning student. Maths chapter number four linear equation हम उसकी 4.1 एक्सरसाइज कर रहे हैं। हमने पिछले वीडियो में 4.1 एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के चार सम देखे थे, first, second, third and fourth. Clear? हम उस अब उसके आगे फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवन्थ और एट्थ देखेंगे। तो क्वेश्चन नंबर सेकेंड क्या गिवन है आपके पास? Express the following linear equation in the form a x plus b y plus c equals to zero and the indicate the values of a, b and c in each cases. मतलब हमारे पास हमने जो सम करे थे टोटली फोर, उसमें हमने क्या करा था, उस इक्वेशन को इस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग क्या करा था, अरेंज करा था, और इसी से हमने कंपेयर करके क्या फाइंड करी थी, ए, बी एंड सी की वैल्यूज़ फाइंड करी थी, राइट। अब क्वेश्चन नंबर सेकेंड का फिफ्थ पार्ट, फिफ्थ पार्ट आपके पास क्या गिवन है, two x equals to minus five y, ये गिवन है। क्लियर? देखिए सॉल्यूशन हम कर रहे हैं, क्या सॉल्यूशन कर रहे हैं, two x equals to minus five y. ये क्या है आपके पास, ये सम ऑलरेडी गिवन है। Clear? Two x equals to minus five y. अब हमें इसको क्या करना है, रीअरेंज। रीअरेंज का मतलब होता है कि अगर राइट साइड आपकी कोई भी वैल्यू है, हम उसको कहाँ लेकर आते हैं, as it is left side, बस साइन चेंज हो जाएगा। क्लियर? तो हम लिखेंगे rearranging the equation we get. Clear? या अगर आपने ये स्टेटमेंट नहीं भी लिखा तो इट्स ओके। तो हम इस इक्वेशन को क्या कर रहे हैं, रीअरेंज। तो ये अरेंज तो पहले से ही थी, वापस से हम हमारे अकॉर्डिंग अरेंज कर रहे हैं, इसलिए इसको हम बोलेंगे रीअरेंज। क्लियर? अब देखिए टू एक्स मैंने एज इट इज़ लिखा, माइनस का फाइव वाई है, जैसे ही माइनस का फाइव वाई राइट से लेफ्ट आता है तो काय का हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा। इट मीन्स ये हो गया two x plus five y equals to zero. Clear? Zero के इक्वल आ गया। अब हमें क्या देखना है कि इस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग होना चाहिए। इट मीन्स कि पहले एक्स वाली टर्म, फिर वाई वाली टर्म, और फिर जिसके साथ एक्स और वाई ना हो, it means as a single term. Clear? इसके अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, अरेंज करेंगे। क्लियर?
देखिए तो अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे ऑलरेडी टू एक्स लिखा हुआ है, मतलब पहली पोजीशन एक्स की है, सेकंड पोजीशन वाई की होनी चाहिए तो ये भी वाई की है। तो इसको चेंज करने की ज़रूरत है क्या? बिल्कुल नहीं है, इसको चेंज करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। It means the equation two x plus five y equals to zero can be written as. अब इसमें एक्स और वाई है, लेकिन ऐसी एक भी टर्म नहीं है जिसके साथ एक्स और वाई ना हो। तो अगर हम देखें तो देखिए पहली टर्म एक्स की मैंने लिखी हुई है, सेकेंड वाई की है, बट थर्ड पोजीशन जिसके साथ एक्स और वाई या पर्टिकुलर कोई नंबर है क्या? नहीं है। It means हम इस पोजीशन पे अगर ज़ीरो लिख देते हैं तो कोई फ़र्क पड़ा है क्या? बिल्कुल नहीं पड़ा, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। ऐसा क्यों लिखा? क्योंकि हमें इस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग ही अरेंज करना है और टोटल कितनी नंबर ऑफ टर्म्स होनी चाहिए? Three. Now the first position is x, second position is y and the third position is constant term, मतलब जिसके साथ ना तो एक्स हो ना तो वाई हो। क्लियर? अब जैसे ही हमारे पास ये इक्वेशन आ गई है, जैसे ही हमारे पास ये इक्वेशन आ गई है, इस इक्वेशन को हम क्या करेंगे, इस फॉर्मेट से क्या कर देंगे, compare. Now comparing two x plus five y plus zero equals to zero with this, इससे क्या करेंगे, कंपेयर। देखिए यहाँ coefficient of x is a, here coefficient of x is 2, it means the value of a is 2. Clear? Here the coefficient of y is b, here the coefficient of y is 5, it means the value of b is 5, correct? Now the last constant term c, here constant term it means कुछ नहीं है तो क्या हो गया, 0. The value of c is 0, it means आपके पास a की वैल्यू आ गई 2, b की वैल्यू है 5 एंड द c की वैल्यू है 0। ये क्वेश्चन नंबर सेकेंड का फिफ्थ का आपका answer. Now the sixth part, sixth part आपके पास क्या गिवन है, three x plus two equals to zero. Clear? Equation given है। इस इक्वेशन को हम क्या करते थे, जब भी इक्वेशन गिवन रहती थी हम उस इक्वेशन को सबसे पहले क्या करते थे, रीअरेंज, मतलब ज़ीरो के इक्वल। लेकिन अब आप यहाँ देखेंगे तो ऑलरेडी यहाँ पे इक्वल में क्या दिया है, ज़ीरो। बट इन केस अगर राइट साइड कोई वैल्यू होती या कोई क्वांटिटी होती, उस सभी की सभी क्वांटिटी और वैल्यूज़ को हम कहाँ ले आते, लेफ्ट साइड। तो उस पोजीशन को हम क्या बोलते हैं, rearrange the equation, right. But यहाँ पे रीअरेंज करने की आवश्यकता ही नहीं है। तो देखिए सिक्स्थ का हम सॉल्यूशन कर रहे हैं, तो जब भी हम सॉल्यूशन करेंगे तो जो इक्वेशन गिवन है हम वो इक्वेशन एज इट इज़ लिख देते हैं।
तो हमने यहाँ लिखा है three x plus two equals to zero, right. अब हमारे पास इक्वेशन क्या गिवन है, ये गिवन है। इस इक्वेशन को हमें अरेंज करना है। अरेंज it means इस फॉर्मेट में, मतलब पहले एक्स वाली ही टर्म होनी चाहिए, सेकेंड नंबर पे वाई वाली ही टर्म होनी चाहिए, एंड द थर्ड कोई कांस्टेंट टर्म जिसके साथ एक्स और वाई न हो। इस तरीके से अरेंज करना है, राइट। तो इस इक्वेशन को हम क्या कर सकते हैं, the equation three x plus two equals to zero can be written as, clear. तो देखिए एक्स वाली टर्म लिख दी मैंने थ्री एक्स, वाई वाली टर्म कहीं दिख रही है क्या? नहीं दिख रही। It means अब हम क्या करेंगे, y की प्लेस पे क्या लिखेंगे, जीरो इंटू वाई। अब बताओ जीरो इंटू वाई का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, ज़ीरो। तो ज़ीरो यहाँ लिखने से कोई फ़र्क पड़ रहा है क्या? नहीं, बट हमें y के फॉर्मेट में लिखना है तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, zero into y plus two as it is equals to zero. Clear? क्योंकि हमें इसी के अकॉर्डिंग करना था कि पहले x फिर दूसरे नंबर पे y और तीसरे नंबर पे कांस्टेंट टर्म। ये क्लियर हो गया। अब हम ये हमारे पास जो इक्वेशन आई है ये वाली, उस इक्वेशन को हम क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे। किससे कंपेयर करेंगे? Now comparing three x plus zero, zero लिखो या zero y, doesn't matter, zero plus two equals to zero with a x plus b y plus c equals to zero. Clear? अब देखिए यहाँ पे the coefficient of x is a, इधर coefficient of x it means three, the value of a is three, इधर coefficient of y is b, यहाँ वाई है ही नहीं। अगर हम यहाँ देखें तो कोफिशिएंट ऑफ वाई कितना है, zero, it means the value of b is zero. Clear? The coefficient of c मतलब कांस्टेंट टर्म, कांस्टेंट टर्म मतलब जिसके साथ एक्स न तो वाई हो, it means इस इक्वेशन में थर्ड पोजीशन किसकी है, टू की है। It means the value of c is two, मतलब फाइनली आपको क्या मिल गया, ए थ्री मिल गया, बी ज़ीरो मिल गया and the C is two. ये क्या हो गया क्वेश्चन नंबर सेकेंड के सिक्स्थ का हमारे लिए answer. Now the seventh term, seventh term आपके पास क्या है, y minus two equals to zero. Clear? Y minus two equals to zero. तो हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे y minus two को। क्लियर?
अब हमेशा हम क्या करते थे इक्वेशन को रीअरेंज। तो हमेशा याद रखना कि जब भी कोई इक्वेशन गिवन हो, राइट साइड कोई वैल्यू या कोई क्वांटिटी हो, उस राइट साइड से उठाकर हम क्या करते थे, एज अ लेफ्ट साइड ले आते थे। इट मीन्स द रीअरेंज कर देते थे किसको, इक्वेशन को। बट फाइनली हमारे पास राइट साइड क्या है, ज़ीरो। तो अरेंज करने की ज़रूरत है क्या? बिल्कुल नहीं, इक्वेशन एज इट इज़ ही रहेगी। ठीक है, रीअरेंज करने के बाद हम क्या करते थे, पोजीशन सेट करते थे। Now the first position is x, second position is y and the third last position is constant term. इस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग जो कि क्वेश्चन में गिवन है, राइट। ठीक है, तो देखिए the equation y minus two equals to zero can be written as, मतलब इस इक्वेशन को हम और किस तरीके से लिख सकते हैं फॉर्मेट के अकॉर्डिंग वो लिखते हैं। अब आपको इस इक्वेशन में कहीं x दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा, लेकिन हमारी पहली पोजीशन किसकी होनी चाहिए, x की ही होनी चाहिए। तो हम क्या करेंगे, जीरो इंटू एक्स लिख दिया, राइट। सेकेंड पोजीशन किसकी होनी चाहिए, y की। तो यहाँ y कितना है, एक, वो भी काई का है, प्लस का, तो हमने लिख दिया प्लस वन वाई। क्लियर हो गया। प्लस, प्लस में ही क्यों लिखा है, क्योंकि यहाँ पे हर एक टर्म के बीच में क्या है, प्लस साइन है, राइट। तो हमने प्लस लिखा और जो माइनस का टू था उसको कहीं में लिख दिया ब्रैकेट में। तो हमेशा याद रखना है कि अगर इक्वेशन में कोई वैल्यू माइनस में आ रही है इस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग, तो उस हर एक माइनस को हम काई में लिख देंगे, ब्रैकेट के अंदर लिख दिया। Now comparing this zero x plus one y plus two in bracket minus two equals to zero with x plus b y plus c equals to zero से हम क्या करेंगे, कंपेयर कर रहे हैं। क्लियर। अगर हम यहाँ देखें the coefficient of x is a, तो यहाँ coefficient of x is zero, it means the value of a is zero. Clear. Now the coefficient of y is b, here the coefficient of y is one, it means the value of b is one. Clear. The constant term is c. Now here the constant term is minus 2. It means the value of c is minus 2. Clear? कहाँ से मिले ये सभी की सभी वैल्यू हमें कंपेयर करके। It means finally question number seventh का हमारा आंसर हो गया है the value of a is zero, the value of b is one, now the value of c is minus two. ये हमारा आंसर।
Now the last eighth part. Eighth part हमारे पास क्या गिवन है? Five equals to two x, five equals to two x. Clear? Solution अगर हम कर रहे हैं तो हमारे पास इक्वेशन गिवन है फाइव इक्वल टू एक्स। अब हमेशा मैंने क्या बोला है कि इक्वल में क्या होना चाहिए? ज़ीरो होना चाहिए, राइट? तो ज़ीरो नहीं है तो हम क्या करेंगे, ज़ीरो नहीं है तो जो भी हमारे पास आर एच एस में है उसको क्या करते हैं, लेफ्ट साइड ले आते हैं या लेफ्ट साइड से राइट साइड भी ले जा सकते हैं। It means आपकी जो एक्स और वाई है वो एक्स हमेशा प्लस में होना चाहिए, उसको देखते हुए लेफ्ट और राइट हम लेके जाएंगे, राइट। देखो तो हम क्या करेंगे, rearrange the equation we get. Rearrange करने पे हमारी इक्वेशन हमें क्या देती है, राइट। जैसे ही plus five, plus five left से राइट जाएगा तो काई का हो जाएगा, माइनस का। अब आप सोच रहे होंगे अभी तक तो हम क्या करते थे, राइट से लेफ्ट लाते थे, अब इसको इधर क्यों भेज रहे? मैंने क्या बोला है कि x की वैल्यू जो है वो पॉजिटिव होनी चाहिए। अगर पहले से ही ज़ीरो के इक्वल दी है तो it's okay, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन इधर उधर दी है तो जहाँ पर x positive है तो सेकेंड नंबर की जितनी भी टर्म्स रहेगी दूसरी साइड की सब x की तरफ आ जाएगी, ताकि x हमारा पॉजिटिव रहे। क्लियर? तो प्लस फाइव लेफ्ट से राइट आया तो काय का हो जाएगा, माइनस का। तो हमारा क्या हो गया, टू एक्स। इस इक्वेशन को हम ऐसा लिख सकते हैं two x equals to five. क्या फ़र्क पड़ा, या तो मैं डायरेक्ट लेफ्ट से राइट भेज दूंगी तो minus five equals to zero ये इक्वेशन आ जाएगी, या इस फॉर्मेट में है तो ये फॉर्मेट क्या अलग है क्या, दोनों एक दूसरे के इक्वल है, लेफ्ट लिखो या राइट। It means कि यहाँ से अगर हम देखें तो ये राइट से लेफ्ट आ जाएगा, घूम फिर के टोटल बात वही है, राइट। तो इस सब में मैंने क्या करा, इस इक्वेशन को सबसे पहले ऐसा लिख दिया, प्लस फाइव लेफ्ट साइड आया तो काय का हो गया, minus five equals to zero. Clear? अब ये करने के बाद ये तो रीअरेंज हो गया कि ज़ीरो के इक्वल आ गया। अब सेकेंड पोजीशन क्या रहती है, पोजीशन सेट करना। Now the first position is x, second position is y and the third position is constant term according to this format. Clear? The equation two x minus five equals to zero can be written, can be written it means इस इक्वेशन को और हम किस फॉर्म में लिख सकते हैं। तो हमने लिखा है टू एक्स, क्योंकि फर्स्ट पोजीशन एक्स की होनी चाहिए, सेकंड पोजीशन किसकी होनी चाहिए, वाई की। अब इस इक्वेशन में कहीं आपको वाई दिख रहा है क्या? बिल्कुल नहीं दिख रहा है। तो जो वेरिएबल या जो वैल्यू नहीं है हम हमेशा उसकी प्लेस पे क्या लिख देते हैं, ज़ीरो। मतलब ज़ीरो इंटू क्या हो गया, वाई। थर्ड है माइनस फाइव, अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये माइनस में आप चाहो तो इसको ऐसा लिख सकते हैं, two x plus zero y plus minus five equals to zero, ऐसे लिख सकते हैं इस इक्वेशन को। तो देखिए कंपेयर हमने इस इक्वेशन को करा किससे, a x plus b y plus c से, राइट। देखिए the coefficient of x is a, the coefficient of x is two, it means the value of a is two, clear. The coefficient of y is b, right, the coefficient of y is zero, क्योंकि यहाँ y था ही नहीं, तो जो वेरिएबल नहीं हो इट मीन्स उसकी फाइनली वैल्यू क्या होगी, zero. It means the value of b is zero, clear. The constant term c, here the constant term is minus five, it means the value of c is कितना हो गया, फाइव। मतलब यहाँ पे हमने कंपेयर करा तो आपको क्या मिल गया, A B C, it means A मिल गया आपके पास टू, बी मिल गया आपको ज़ीरो और सी मिल गया आपको माइनस फाइव। ये क्वेश्चन नंबर सेकेंड के एट्थ के हमारे क्या हो गए, ए बी सी की वैल्यू, इट मीन्स ये हमारे क्या हो गए, आंसर। Thank you.